यार मैं बहुत टाइम से ये वीडियो बनाने की सोच रहा था और फाइनली ये मौका बन गया। एंड अगर आपका aew में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है तो फिर भी ये वीडियो देख लो, क्योंकि मेरा कहाँ कोई इंटरेस्ट है, फिर भी बना रहा हूँ ना, क्योंकि इंटरेस्टिंग काफी ज्यादा होने वाली है। करंट टाइम में तो all elite wrestling की ऐसी की तैसी हो चुकी है भाई। सीएम पंक छोड़ के आए aew को, बंदे स्टेडियम से निकल के अरीना से भी निकल के छोटे मोटे तंबुओं में शोज कराने लग गए यार। देखा होगा आपने aew dynamite पे कितने सारे भर भर के पचास लोग आते हैं भाई aew के शोज देखने के लिए, डायनामाइट हो चाहे रैम्पेज हो, फिर भी यार टोनी भैया नहीं मानते। हालत ऐसी हो चुकी है लेकिन फिर भी बंदा स्टेडियम शोज बुक कर रहा है भाई आगे के लिए। मैं आपको बताता हूँ इनका बेड़ा गर्क आखिर शुरू कैसे हुआ। अगर आप देखते हो नहीं देखते हो, मैं भी नहीं देखता हूँ वैसे तो, पर फिर भी मन में क्वेश्चन तो आता ही है कि यार पहले कितनी अच्छी चल रही थी यार, WWE का कंपटीशन बोलते थे इस कंपनी को, और ये क्या हो गया इनके साथ। तो हाँ यार बोल सकते कि उनका मेन सेलिंग पॉइंट था कि WWE जैसे पहले हुआ करती थी वो वो चीज सेल कर रहे हैं आज के टाइम पे। Brutal matches, brutal story lines दिखाना उनका सेलिंग पॉइंट था। शायद वो जो बार बार शॉट्स लेते रहते हैं ना WWE पे, या जो सीएम पंक के साथ कंट्रोवर्सी हुई वो इस कंपनी को ले डूबी। अब देखो ऐसा नहीं कि भाई इन चीजों ने रोल प्ले नहीं किया aew के डाउनफॉल में, डेफिनेटली किया, लेकिन सबसे बड़ा और मेन रीजन ये नहीं है। ये सारे कलेक्टिव रीजन मिला के भी ट्वेंटी परसेंट ही होंगे, लेकिन सबसे ज्यादा बड़ा डिसीजन उनकी खुद की बुकिंग्स में ही आता है, जिसकी वजह से aew इतना ज्यादा डाउन गई है। बाकी सारी चीजें तो ट्रोलिंग के लिए बोली जाती है ना कि यार aew अपनी हर फाइट में, हर मैचेस में, हर प्रोमोज में किसी ना किसी तरह WWE को या WWE के रेसलर्स को मेंशन करती रहती है। WWE देखो कभी कभी मेंशन करते हैं, वो भी क्लियरली नाम लेके नहीं, एक रेफरेंस देंगे और इतना स्मूथ रोस्ट करेंगे कि मजा आ जाएगा। लेकिन aew वाले तो भाई भर भर के कभी ट्रिपल एच के बारे में कुछ, कभी ट्रिपल एच की वाइफ, ट्रिपल एच के बॉस होने पे, ये वो बस फालतू की चीजें। अब रेसलर्स भी क्या करे यार, कई चीजें तो वो खुद भी नहीं करना चाहते हैं वहां पे, लेकिन भैया टोनी भैया बैठे हैं ऊपर, मुझे समझ नहीं आता भाई बंदा देख के लगा था मुझे कि भाई चौबीस पच्चीस साल का होगा, लेकिन यार इतने भी यंग नहीं हो भाई कि ऐसी ऐसी गलतियां करो यार। एक wrestling कंपनी का मालिक होना कोई छोटी बात नहीं होती है। कभी विंस मैकमैहन को ऐसे अंड शंड पंगे लेते हुए देखा है? आप सबको तो पता ही होगा यार, ऐसी WWF और WCW की कंट्रोवर्सी हुई थी नाइंटीज़ के टाइम पे। दोनों एक दूसरे के राइवल से WCW के पास ज्यादा पैसा था, लेकिन फिर भी WWF ने एट द एंड हरा दिया था और आउट ऑफ बिजनेस कर दिया था WCW को। कैसे? अपनी अच्छी बुकिंग से, अपनी अच्छी स्टोरी लाइंस के दम पे, अपने रेसलर्स के दम पे। उसको तो कंपटीशन बोल भी सकते हैं। इन दो कंपनीज का तो कंपटीशन है ही नहीं भाई। पूरे प्रोफेशनल wrestling वर्ल्ड में नाइंटी परसेंट तो भाई WWE ऑक्यूपाई करके बैठी हुई है, बाकी दस परसेंट अंटर पंटर के पास जाता है। और सेम गलती आज aew कर रही है जो कि उस टाइम पे WCW ने की थी। ऑल्दो उनके पास बहुत सारा पैसा था और उसी पैसे का उन्होंने फायदा उठा के क्या किया, साइन करना शुरू कर दिया भाई WWF के रेसलर्स को। हल्क होगन को ले आए, केविन नैश को ले आए, रेजर रमोन को ले आए, यार किस किस को नहीं लाए। हर बड़े रेसलर्स को उन्होंने साइन कर लिया जो कि WWF में पॉपुलर था। और aew की शुरुआत जैसे हुई थी उन्होंने भी तो यही चीज की, एक दो आते तो फिर भी ठीक था यार। उन्होंने भी CM Punk, Edge, Jeff Hardy, Matt Hardy, Big Show, Mark Henry, कितने ही नाम ले लूं भाई मैं, जितने पॉपुलर रेसलर्स WWE के थे सारे साइन करना शुरू कर दिए कि भाई हम तो भाई क्या बिजनेस चलाएंगे। लेकिन WWE चीज समझती है और उस टाइम पे विंस मैकमैहन अभी जितने टोनी खान की एज है, उस टाइम पे विंस मैकमैहन की भी उतनी एज होगी, लेकिन उनका दिमाग देखो और हमारे टोनी भैया का दिमाग देखो भाई, विंस ने कहां से कहां पहुंचा दी थी कंपनी। अभी तो मैं फिर भी मानता हूं कि यार ऑलमोस्ट एटीज में उनकी एज आने वाली है, हमेशा उस पेस पे इतना कंसिस्टेंट नहीं रह सकता बंदा जैसे कि वो अपने यंग टाइम पे हुआ करता था। तो मैं मानता हूं कि उनसे रिसेंट टाइम्स में कुछ गलतियां हुई होंगी, लेकिन विंस का दिमाग जैसा है भाई वैसा किसी का नहीं हो सकता, उन्होंने ही कंपनी यहां तक पहुंचाई है। जैसे कि मैंने बोला aew भी वही गलती कर रही है। देखो उस टाइम पे WCW ने भले WWF के सारे बड़े बड़े रेसलर साइन कर लिए थे और नो डाउट WCW को इनिशियल टाइम में बहुत ज्यादा सक्सेस मिली, बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी गेन की उन्होंने, इतनी ज्यादा रेटिंग्स ड्रॉ की जितनी की WWF की भी नहीं आ रही थी। लेकिन ये चीज थी एक शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म में वो भी सर्वाइव नहीं कर पाए, क्योंकि अपने जाने तो उन्होंने कर लिए थे साइन बड़े बड़े रेसलर्स WWF के, लेकिन WWF ने पुराने रेसलर्स पर रिलाई नहीं किया, उन्होंने अपने न्यू स्टार्स बिल्ड करना शुरू किए। फालतू से टैग टीम वाले को the heart break kid Shawn Michaels बना दिया, मीन मार्क कैलेवे को दी अंडरटेकर बना दिया, ब्रेट द हिटमैन हार्ट को लाए। ऐसे ऐसे रेसलर जिनको WCW ने ये कह के निकाल दिए थे कि भाई ये कभी ओवर नहीं हो सकते क्राउड में। For example the rattlesnake Stone Cold Steve Austin, Hunter Hearst Helmsley को ट्रिपल एच बना दिया भाई। ये वो डिसीजन था WWF का जिसने लॉन्ग टर्म में उन्हें सक्सेस दी। पुराने रेसलर्स तो रिटायर ही हो जाएंगे ना एक टाइम पे, और कितने टाइम अच्छे से कंपीट कर पाएंगे, कितनी अच्छी स्टोरी लाइंस दे पाएंगे लंबे टाइम तक। लेकिन अगर न्यू रेसलर्स को आप बनाने में कामयाब रहते हो तो डेफिनेटली एक लॉन्ग टर्म सक्सेस रहेगी वो रेसलर्स के लिए भी प्लस कंपनी के लिए भी। और ये जो पूरी चीज मैंने आपको बताई, सेम चीज आप आज के टाइम पे उठा के देख लो, aew ने भी सेम गलती कर ली है सारे पुराने रेसलर्स को साइन कर करके, लेकिन WWE ने कभी अपने पुराने रेसलर्स पर रिलाई नहीं किया। अभी देख लो आप, WWE न्यू स्टार्स बिल्ड करने लग गई है। कितने सारे ऐसे सुपरस्टार्स थे जिनका शायद हमें एक दो साल पहले नाम तक नहीं पता था, या फिर वो हमारे लिए कुछ भी नहीं थे, बस जॉबर्स थे। और आज के टाइम पे देख लो यार, Chad Gable, Bron Breakker, Andrade, Santos Escobar, Dominik Mysterio, Damian Priest और भी भर भर के कितने सारे ऐसे रेसलर्स हैं कहां से कहां पहुंच चुके हैं। और यही चीज WWE को लॉन्ग टर्म में बेनिफिट देगी और aew को तो डुबाएगी डुबाएगी, क्योंकि उनके बस की बात नहीं। और WWE के पास अब तो एक प्लस पॉइंट भी है ना, अब वो इक्वल कंपटीशन नहीं है किसी का। WWE बहुत बड़ी कंपनी है। शायद आप बोलो कि यार सिर्फ पुराने रेसलर्स थोड़ी है aew में, नए नए रेसलर्स भी तो हैं। तो होंगे यार, भले ही होंगे, लेकिन सबको पता है कि हर रेसलर का एंड गोल WWE होता है। इवन wrestling फैन wrestling फैन ही तब बनता है जब वो WWE को देखता है। तो जब सबका एंड गोल WWE में आना ही है तो aew तो उनके लिए स्टेपिंग स्टोन हुआ कि भाई यहां से मैं शुरुआत करता हूं, थोड़ा ओवर होता हूं क्राउड में ताकि WWE की नजरें पड़े मेरे ऊपर, और जैसे ही मैं थोड़ा बहुत बिल्डअप हो जाऊंगा ना तो WWE मुझे डेफिनेटली खुद साइन कर लेगी। एग्जाम्पल के तौर पे एक रेसलर का नाम लूंगा मैं जो कि है MJF। इंटेंशंस क्लियर लगते हैं बंदे के कि उसको क्या करना है अपने फ्यूचर के साथ, अपने करियर के साथ। तो पुराने रेसलर से ज्यादा टाइम aew चल नहीं पाएगी। जो नए रेसलर्स aew बिल्ड कर रही है वो भी WWE में आना चाहते हैं एट द एंड, तो कहां जाएगी फिर वो कंपनी? WWE से रेसलर्स नहीं जा रहे हैं aew में, उल्टा aew में गए रेसलर्स वापस आ रहे हैं WWE में, क्योंकि उन्होंने देख लिया ना माहौल। पहले के टाइम पे विंस मैकमैहन की बुकिंग्स अच्छी नहीं लगती थी कुछ सुपरस्टार्स को, क्रिएटिव फ्रीडम नहीं मिलता था कुछ सुपरस्टार्स को, तो मिसमैच हो जाती थी सारी चीजें। इसलिए वो सोचते थे कि यार किसी और कंपनी में हम जाएं जहां पे हमें थोड़ी क्रिएटिव फ्रीडम भी मिले और अच्छी बुकिंग्स भी मिले। लेकिन अब तो माहौल ही पूरा चेंज हो गया, ट्रिपल एच पूरे कंट्रोल में, और क्या ग्रेट रोल वो प्ले कर रहे हैं रेसलर्स को बिल्ड करने के लिए। सब बहुत खुश है उनसे। इवन जितने भी रेसलर्स WWE में वापस आए हैं ना, चाहे मैं कोडी रोड्स का नाम ले लूं, चाहे सीएम पंक का नाम ले लूं, चाहे किसी भी रेसलर का नाम ले लूं, हर कोई यही कह रहा है कि भाई WWE का एनवायरनमेंट बैक स्टेज बहुत ही अच्छा है, काम करने में मजा आता सबके साथ, सब अपनी क्रिएटिव इनपुट्स देते हैं कि यार ये करना चाहिए वो करना चाहिए। माहौल इतना बढ़िया है कि जब भी किसी दूसरे कंपनी के रेसलर को पता लगेगा कि यार ये चीजें चल रही WWE में, तो डेफिनेटली वो इंटरेस्टेड हो जाएगा आने के लिए। तो अब जब कोई रीजन ही नहीं बचा रेसलर्स के पास WWE को छोड़ने का, तो वो क्यों ही जाएंगे। डेफिनेटली मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि यार सारे ही रेसलर्स aew से WWE में आएंगे या WWE से कोई जाएगा ही नहीं। हमेशा ऐसे रहता है, ये कुछ ना कुछ तो हमेशा जाते ही रहते हैं, कुछ ना कुछ आते ही रहते हैं, लेकिन मैं मेजोरिटी पार्ट की बात कर रहा हूँ फिलहाल। एंड एट द एंड वही चीज, जिस तरह के हाल चल रहे हैं WWE के, क्या aew को खरीद लेगी WWE? क्योंकि वो तो अरीना तक में शोज नहीं करवा पा रहे यार। अब देखो होने को तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन मुझे पर्सनली नहीं लगता कि ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि WWE फिलहाल तो एक प्राइवेट कंपनी नहीं है, उस टाइम पे थी तो विंस मैकमैहन ने WCW को खरीद लिया। WWE को फिलहाल एंडेवर्स वाले ऑन करते हैं, और अगर एंडेवर्स का मन करता है कि वो aew को भी खरीद ले तब कुछ हो सकता है, ऐसे तो नहीं। और मुझे ज्यादा चांसेस इस चीज के लगते हैं कि शायद खरीदने वगैरह वाला सीन ना हो, बल्कि ऐसा हो सकता है कि WWE और aew कोलैब कर लें। अभी हम देख रहे हैं WWE ओपन है बाकी कंपनीज के साथ काम करने के लिए भी। टीएनए के कितने रेसलर्स आ रहे हैं WWE में, इवन अभी एजे स्टाइल्स एनजेपीडब्ल्यू में जाके किसी के साथ कंपीट करने वाले मैंने सुना था। तो WWE अभी अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर रही है। और एक इनफेमस लाइन तो आपने सुनी ही होगी, if you can't defeat them join them. तो aew डेफिनेटली यही चीज करने वाली, जब उनको पता लग ही जाएगा कि यार हमसे ना हो पाएगा तो वो हाथ ही मिला लेंगे फिर WWE वालों से। और मैं तो काफी एक्साइटेड रहूंगा जब सर्वाइवर सीरीज में हमें WWE versus AEW या फिर WWE versus AEW versus TNA देखने को मिल जाएगा। ओ भाई साहब, ये तो मैं ख्वाब ही देखता था एक टाइम पे, और अब वो सच भी हो सकता है। So that's the whole thing. बाकी अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी जिसमें कि मैंने मनी इन द बैंक 2024 के शॉकिंग क्वालिफायर बताए हैं, तो ये रही यार आपके सामने वीडियो, इसे जल्दी क्लिक करो और देख लो। एंड मैं मिलता हूं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। So until that time, this is Jay signing out.